कल्राद अमरादी शेहर की पुलिस क्राइम ब्रांच और इस्थानी अन्नुवा अश्वधी प्रिशासन विभाक की ओर से रेमडी सीविर इंजेक्शन की काला वज़ारी करने वाले एक रैकेट का परदाफाश किया गया पकड़े का इस गिरोह में सुपर कुविड अस्पताल के मैनेजमेंट प्रमु डॉक्टर अक्षय मदू का राठोड समेत वाड़ बाय शुभम सुन्टक के शुभम किल्ले कर वो सुपर कुविड अस्पताल की परिचारी का पूनम सुनोने का समावेश है इस गिरोह का बितिरात अमरौतिक पुलिस अयुक्ताले की क्राइम ब्रांच वो अन्वा अश्वधी प्रशासन ने परदाफाश किया कल रात पुलिस ने एक नखली ग्रहाग भेज़ कर पहले सुपर कुविड अस्पताल के वाड़ बाय शुभम सुन्टक के वो महावीर अस्पताल के वाड़ बाय शुभम किलेकर से संपर्क किया इन दोनों ने कैडिला कंपणी के दो रेमटी सीवर इंजेक्शन के लिए 12,000 रुपई की मांग की अन्नवा अश्वधी प्रशासमी भाग के निरिक्षक मनीश गोतमारे के मुताविक यह दोनों इन्जेक्शन केवल सरकारी अस्पतालों के लिए मंजूर थे और उस पर नॉट्स और सेल का लेबल लगा हुआ था जिसकी मूल कीमच 600 रुपई है यह इन्जेक्शन 12,000 रुपई में बेचने की रादे से यह दोनों वाड़ भाए कैम परिसरी स्थित एक्सिस बैंक के एटियम के पास पहुँचे जहां पर पुलिस ने दोनों को तदकाल हिरासत में लिया उनसे पुष्टाच करने पर उन्होंने बताया कि उन्हें यह इन्जेक्शन सूपर कोविड अस्पताल का मैनेजमेंट समालने वाले डॉक्टर अक्षय मदू का राठोड द्वारा दिये गये हैं पुलिस ने रात में ही PDMC अस्पताल के होस्टल में रहने वाली पुनम सोनोने को हिरासत में लिया और उसके पास से हेट्रो कंपनी का एक इंजेक्शन जब्त किया गया जिसकी मूल कीमत 3590 रुपए जो वह 12,000 रुपा में बेशती थी पुनम सोनोने को हिरासत में लेने के बाद पुलिस वारा कीगी पूश्टाश में उसने बताया कि संजीवनी कोविट केर सिंटर के लेबाटरी असिस्टन अनिल गजानन पिंजरकर ने उससे यह इंजेक्शन लाकर दिया था पुलिस ने पिंजरकर को अपनी हिरासत में लेते वे उसके पास से चार इंजेक्शन जब्त किये और पुलिस वारा पुराना हाइवे इस्तित संजीवनी कोविट केर सिंटर पर छापा मारा गया तो वहां कारे रद डॉक्टर पवन दरतात्रे मालसुरे के पास से पुलिस पुलिस ने और दो इंजेक्शन बरामत किये राद बर चली इस कारवाई के दो रान पुलिस ने रेमडे सीविर के कुल 10 इंजेक्शन बरामत किये हैं जिसमें सरकारी कोटे में सूपर कोविड अस्पताल को मिलने वाले इंजेक्शन का समाविश है इसके तहत पुलिस ने क इडिला कमपनी के तीन इंजेक्शन इस कारवाई में जब्त किये जो सरकारी कोटे के थे वहीं रेमडेक ब्रांड के तीन इंजेक्शन बरामत किये गये हैं जिनकी कीमत 36,000 रुपर बताई गी है ativa company के पांच injection जब किये गए हैं जिनकी कीमत 60,000 रुपा बताई गई है fought company के supreme brand के दो injection भी बरामद किये गई हैं जिनकी कीमत 24,000 रुपा बताई गई है इस मामले में पुलिस द्वारत दो डॉक्टरों से फोली चेलोगों को गिरफतार किया गया है और गिरवतारी के बाद इन सभी का पुलिस ने मेडिकल चेक अप किया लेकिन इसमें से संजनी कोविट केर का लैब टेकनीशियन अनिल पिंजर कर कोरोना पॉजिटिव पाया गया ऐसे में पुलिस ने सभी आरोपियों को नियायले में पेश्टो किया लेकिन उनके PCR की मांग नहीं की अधा नियायले ने सभी को नियाईग हिरासत के तयाज जेल भीज़ दने के आदेश दिये अन्नवा औशदी प्रेशातों इभाग के अनुसार कल राद बर चली इस कारवाई के दोरान हेट्रो कंपनी के कोवी फॉर्म नामक पांच सिपला कंपनी के सिप्रेमी नामक दो इंजेक्शन बरामत किये गए हैं यह इंजेक्शन निजी कंपनी के रहने के कारण इसके विखेता यहां नियूकते हैं लेकिन किसी भी फॉर्म दोरा किसी मेडिकल स्टोर को यह इंजेक्शन नहीं बेचा जा सकता बलकि जिले के निजी कोविड सेंटर में इलाज के हितु भरती मरीजों की संख्या के अनुसार निजी कोविड सेंटरों दोरा यह इंजेक्शन खरीदे जाते हैं और इस पर जिलादिश कारेले का अमकुष रहता है किसी एक फार्मसेटिकल कमपनी दोरा दिन भर में किस कोविड सेंटर को कितने इंजेक्शन दिये गए इसका समुचा रिकॉड जिलादिश कारेले को देना पड़ता है हमराधी शेहर के महावीर कॉंप्लेक्स वो गुल्शन टावर में अधिकतर फार्मसेटिकल एजेंसियां कारेरत हैं हेट्रो कंपनी के अधिकरुत विक्रतों में शुभम एजनसी, वरू मेडिकल, वरू फार्मसेटिकल वा इश्वर एजनसी तथा सिपला कंपनी के अधिकरुत विक्रतों में चंदा एजनसी इश्वर एजनसी वा साहिकरुपा एजनसी तथा संजय ट्रेडर्स का समावेश है इन आठों फार्मसेटिकल कमपनियों द्वारा संजीवनी कोवीट केर सेंटर को विगत आठ डिनों के दोरान किस कमपनी के रेमडी सीवर इंजेक्शन का कितना स्टॉक दिया गया इसकी जांच की जाएगी यहां सबसे उलेखनी बात यह है कि सेलिब्रेशन हॉल में संजीवनी नाम कोवीट केर सेंटर को अनुमती दी गई है जहां पर रेमडी सीवर इंजेक्शन अत्वा ऑक्सीजन का प्रयोग करने की अनुमती ही नहीं होती ऐसे में सबसे बड़ी जांच का मसला यह है कि आखिस संजीवनी कोवीट केर सेंटर में रेमडी सीवर इंजेक्शन का प्रयोग कैसे किया जा रहा था सुत्रो से मिली जांच करी मुताबिक दो माह पहले ही रेमडी सीवर इंजेक्शन की काला बज़ारी को लेकर स्वास्त एवं जिला प्रशासन को कुछ संदेख हो चुका था यही बज़ा है कि प्रयोग में लाई जा चुकी Remdesivir Injection के खाली वायल फार्मसी स्टोर में वापिस लोटाने का नियम लागू किया गया था साथी विगत 9 मही को एक वाडबाय को संबंधित अस्पताल द्वारा उपनी सेवा से बरखास किया गया था और एक वाडबाय विगत दो महां से चुटी पर चल रहा था इसके बावजुद इन लोगों ने चुरिशी पर तरीके से अपने संपरकों एवम जान पाजान का फाइदा उठाते वे Remdesivir Injection की काला बाजारी करनी शुरू की थी जानकारी मिली है कि पुराना हेवे स्तिस सेलिबरेशन हाल में इससे पहले किसी अन्य डॉक्टर द्वारा कोविड अस्पताल शुरू किया था लेकिन उससे अर्सा पहले बंद कर दिया गया और आठ देन पहले डॉक्टर पवन मालसुरे ने सेलिबरेशन लॉन को किराये पर लेकर यहाँ पर नीजी कोविड केर सेंटर शुरू किया जहां बीती रत Remdesivir Injection को अनाफशन आप दामों पर बेचने वाले गिरोह का परदाफाश हुआ है पता चला है कि डॉक्टर पवन मालसुरे तियुसा प्रात्मिक स्वास्ते केंद्र में भी कारे रत हैं ऐसे में यह मामला उजागर होने के बाद शुरुवाती दोर में इस काला बाजारी के तार तियुसा से जुड़े होने की जानकारी सामने आ रही थी किन्तु बाद में जीला शले चीकिसाट डॉक्टर शाम सुंदर निकम ने आनन्द फानन में तियुसा प्रात्मिक स्वास्ते केंद्र का दोरा किया को अम्रफि लाखर बेचे जाने के कोई सबूत नहीं मिले हैं गत रो जिस्तानीे COVID हसपटालों में मरीजों हीतों उपलब्त कराए जाने वाले रेμंडी सिर्य इंजेक्टक्षन के स्टॉक में से कुछ इंजेक्टक्षन सूपर कोविड हसपटाल के वाट बाये दोरा अपने कुछ साथिएं के साथ बाहर लिया कर बेच ले उनकी बेहत हुचे दामों पर कालवा जारी करने का मामला सामने आते ही जिलादी शैलेश नवाल ने इस मामले को बेहत गंभीरता से लिया है और सूपर कोविड अस्पताल सही जिले में कोविड संक्रिन मरीजों का इलाज कर रहे सभी सरकारी कोविड अस्पतालों वो हेल्थ केर सेंटरों की जांच करने का आदेश जारी करते हुए कहा है कि इस मामले में नीचे से उपर तक जो भी वेक्ति दोश्ची पाया जाएगा उसके खिलाब सक्त वो कड़ी कारवाई की जाएगी इसके साथी जिलादीश नवाल ने इस मामले में जांच हीतु एक समीती का गठन किया है जिसमें इर्वीन अस्पताल के आरेमों दो फार्मसिस्त तथा दो कलरीकल स्टाफ का समावेश है इस समीती को अपनी जांच पू पूनम सुनने को सेवा से निश्काशित कर दिया गया है यह अर्वीन अस्पताल के वार्ड नमबर पांच में ड्यूटी किया करती थी जिसके खिलाब CS कारेले दवरा तुरंत कारवाई की गी वहीं MCD प्रोग्राम में पुनरवसन अधिकारी के तौर पर कारेरत डॉक्टर साथी पता चला है कि सुपर कोविड हस्पताल के वार्ड बाई शुबं सुन्टक्य को दो माह पहले ही सेवा से बरखास कर दिया गया था और महावीर कोविड हस्पताल के वार्ड बाई शुबं किलेकर को विगत 9 मही को ही कारेमुक्त किया गया था ऐसे में संबंदित अपना पल्ला जहाड लिया गया है वह इस पूरे मामले को लेकर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए जिला पालक मंत्री ये शमति ठाकुर ने कहा कि महामारी काल के दोरान मरीजों एवं आम नागरिकों की जान के साथ खिलवार करने वाले किसी भी व्यक्ति को बक्षा नहीं ज सघंता के साथ जांच की जानी चाहिए कि कहीं इस मामले में सत्ता पक्ष द्वारा अरोपियों को बचाने का प्रयास तो नहीं किया जा रहा